पावर स्टार Pawan Singh कल लखनऊ में अपने टीम के लोगों के साथ बाई रोड कहीं जा रहे थे। इसी वक्त पवन सोशल मीडिया पर अचानक से लाइव आकर अपने चाहने वालों से, अपने फैन से माफी मांगने लगते हैं और कहते हैं कि हम अपने भाइयों से अपनी गलती के लिए माफी मांग रहे हैं। हमको पता है कि मेरा गाना आने में बहुत लेट हो रहा है, लेकिन हम मजबूर हैं। हम जानते हैं कि मेरे चाहने वाले, मेरे भाई लोग, मेरे फैंस गाने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन हम यही बताने के लिए लाइव आए हैं कि किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से मेरा गाना लेट हो रहा है, कुछ फॉल्ट हो गया है जिसकी वजह से इतनी देरी हो रही है, वरना हम गाना गा दिए हैं। यानी गाने की रिकॉर्डिंग तो हो चुकी है, लेकिन कुछ तकनीकी समस्या की वजह से गाने में देरी हो रही है, इसलिए मेरे कई फैंस नाराज हैं। लगातार मेरे भाइयों का मैसेज आ रहा था, लेकिन हम आपको बता दें कि गाना आने में एक से दो दिन की और देरी हो सकती है, उसके बाद गाना आप सबके बीच होगा। लेकिन पोस्टर छोड़कर गाना आने में इतनी देरी हो रही है, उसके लिए हम अपने भाइयों से माफी मांग रहे हैं। हम क्षमा प्रार्थी हैं, लेकिन आप लोगों को और इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि कल या परसों गाना आप सबके बीच होगा और एक बार गाना आना शुरू हो जाएगा तो फिर गाना आना रुकेगा नहीं, लगातार गाना आएगा। अब हम आपको आगे की वीडियो में बताते हैं कि पवन अचानक से कल लाइव आकर ये सब क्यों कहने लगते हैं और अपने किस गाने के बारे में अपडेट देते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल होता यह है कि एक लंबे ब्रेक के बाद, लगभग एक महीने बाद, आज से चार दिन पहले Pawan Singh के आने वाले एक नए गाने का पोस्टर आउट होता है, जिस गाने का नाम है धनिया ए जान। और इस गाने के बारे में हमने आपको पहले भी बताया था कि पवन का एक नया गाना आने वाला है जिसका पोस्टर भी आउट हो चुका है। लेकिन इस गाने का पोस्टर Pawan Singh का ऑफिशियल फेसबुक पेज पर तो डाला जाता है, जिसके कैप्शन में लिखा जाता है कि कमिंग सून, और पोस्टर पर लिखा रहता है कि इस गाने में पवन के साथ शिल्पी राज का भी आवाज होगा। ये गाना Pawan Singh के साले विक्की सिंह के नए म्यूजिक कंपनी उषा फिल्म से आएगा और गाने की वीडियो में पवन के साथ चांदनी सिंह नाम की एक मॉडल नजर आने वाली थी। लेकिन पोस्टर देखने के बाद पवन के फैंस तो खुश हो जाते हैं, उसी दिन से वो इंतजार करने लगते हैं कि कब उनके स्टार का नया गाना आएगा। लेकिन पोस्टर आए हुए तीन से चार दिन हो चुके हैं, फैंस बेसब्री से गाने का इंतजार भी कर रहे हैं, लेकिन पवन के गाने का अभी तक कोई अता पता नहीं है। जबकि आमतौर पर यही होता है कि पवन के किसी गाने का जब भी कोई पोस्टर आउट होता है तो पोस्टर के एक से दो दिन के बाद गाना रिलीज हो ही जाता है, और ऐसा ही बाकी के सिंगर के गानों के साथ भी होता है। लेकिन इस पोस्टर के आने के बाद तीन से चार दिन तक फैंस इंतजार कर रहे हैं, तीन से चार दिन की देरी हो रही है, लेकिन गाने का कोई खोज खबर ही नहीं है, ना कोई अपडेट था, ना कुछ पता चल रहा था कि गाना क्यों नहीं आ रहा है, कब तक आ रहा है। और फैंस, पवन के फैंस लगातार नाराज हो रहे थे। Pawan Singh और उनकी टीम के लोगों को लगातार मैसेज करके पूछ रहे थे कि Pawan Singh का गाना कब तक आएगा, पवन का गाना क्यों नहीं आ रहा है, पोस्टर तो आ चुका है लेकिन गाना आने में इतनी देरी क्यों हो रही है। और ऐसा इसलिए भी क्योंकि ये पवन की पुरानी आदत रही है कि वो अपने काम के प्रति कभी सीरियस नहीं रहते, वो हमेशा अपने गानों के साथ लापरवाही करते हैं।
पवन का ये रवैया उनके फैंस को बहुत अच्छे से पता है, इसलिए पवन की इस बार की इस बिहेवियर से भी उनके फैंस काफी नाराज थे और पवन की इन्हीं आदतों की वजह से पवन के फैंस उनसे नाराज रहते हैं और इस बार भी यही हो रहा था। उसके बाद फैंस के लगातार मैसेज आने लगे थे, जिससे पवन मजबूर होकर अपने साले विक्की सिंह के सोशल मीडिया से लाइव आते हैं और लाइव आकर अपने गाने का अपडेट देते हैं और बताते हैं कि पोस्टर आने के बाद गाना आने में इतनी देरी क्यों हो रही है। हालांकि पवन से पहले विक्की सिंह और पवन के मैनेजर दीपक सिंह भी गाने का अपडेट दे ही रहे थे और बता ही रहे थे कि गाना आने वाला था, लेकिन किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से गाना आने में देरी हो रही है, क्योंकि उस वक्त पवन किसी से बात कर रहे थे। लेकिन पवन के फैंस बार-बार लाइव में कमेंट कर रहे थे कि बॉस कहाँ है, पवन भैया कहाँ है, पवन भैया को सामने लाइए। उसके बाद विक्की सिंह का फोन Pawan Singh लेते हैं और खुद लाइव में पवन अपने फैन से बात करके गाने का अपडेट देते हैं और अपने चाहने वालों से माफी मांगते हैं, क्योंकि पवन को पता था कि उनकी इस लापरवाही की वजह से उनके चाहने वाले काफी नाराज हैं। इसलिए विक्की सिंह से फोन लेते ही पवन सबसे पहले अपने तमाम भाइयों, अपने फैंस, अपने चाहने वालों से सबसे पहले माफी मांगते हैं। कहते हैं कि हम, हमको अब पता है कि मेरे बहुत सारे भाई हमसे नाराज हैं, लेकिन हम उनसे माफी मांग रहे हैं, हम क्षमा प्रार्थी हैं कि पोस्टर लाने के बाद गाना लाने में इतनी देरी हो रही है, लेकिन हम मजबूर हैं क्योंकि किसी तकनीकी समस्या की वजह से हम लोग गाना नहीं ला पा रहे हैं, इसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। लेकिन एक से दो दिन के अंदर ये समस्या खत्म हो जाएगी और जैसे ही ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी वैसे ही हम सबसे पहले ये गाना लेकर आएंगे। इतना ही नहीं, पवन अपने लाइफ के अंत में ये भी कहते हैं कि बस थोड़ा सा इंतजार आप लोग और कर लीजिए, उसके बाद मेरे गाने लगातार आएंगे और अब गाना आना रुकेगा नहीं। अब देखना होगा कि पवन अपनी बात पर कितना टिकते हैं। क्या वाकई एक से दो दिन के अंदर Pawan Singh के आने वाले नए गाने धनिया हो जान ये विक्की सिंह के म्यूजिक कंपनी उषा फिल्म पर रिलीज होता है या आगे भी किसी कारण से गाने का डेट टल सकता है। बाकी गाने से जुड़ी कोई नई जानकारी, कोई नया अपडेट सामने आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।